अगर उनके बीच में कोई भी profit sharing ratio change होता है तो मतलब partnership agreement में change होता है और अगर partnership agreement बदलता है तो उसका मतलब होता है कि partnership firm reconstitute हो रहा है उसका पुनरगठन किया जा रहा है तो आज हम start कर रहे है change in the profit sharing ratio among the existing partners और इसमें जो आपका adjustment required है उसमें पहला adjustment है आपका gaining ratio and sacrificing ratio कैसे calculate करेंगे gaining ratio और sacrificing ratio को calculate करने के बाद हम valuation of goodwill करेंगे मतलब goodwill का valuation करेंगे और उसके बाद हम treatment of reserve and accumulated profit करेंगे और इस तरीके से step by step हम इसमें बढ़ेंगे तो देखिए बच्चो जब भी आप पढ़ाई करते हो किसी भी chapter को पढ़ते हो तो उसको हमेशा आप step by step पढ़ोगे है ना आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो आप partnership पढ़ रहे हो वो business किस तरीके से काम करता है ऐसा नहीं है कि आप जो gaining of sacrificing ratio यहाँ पर calculate करेंगे तो यह आपके लिए एक topic है इसके बाद valuation of goodwill एक topic है और उसके बाद फिर जो आपका treatment of reserve जो करोगे ये सब कुछ एक topic है आप हमेशा sequence में देखो कि किस तरीके से partnership firm काम कर रहा है और gaining और sacrificing ratio को calculate के गरने के बाद अगला क्या होना चाहिए है ना तो हमेशा आप ये सबाद का ध्यान रखो कि firm, partnership firm किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से हम चीजों को calculate करते हैं ये बात हमेशा step को ध्यान में रखना ये आपका कोई एक topic नहीं है कि इसको cover कर लोगे तो आप examination में आपका जो है अच्छा marks आएगा आप जब तक sequence को नहीं समझाओगे तब तक आपको हमेशा examination में सवाल आएगा तो आपको problem होगा कभी ऐसा हो सकता है कि examination में आपका सवाल आए और आप confused हो जाओ क्योंकि आपको sequence नहीं पता है तो हमेशा आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से partnership firm काम करता है तो यहाँ पर आज जो हम आपको बताएंगे वो है calculate करना sacrificing ratio and gaining ratio देखिए जब agreement में बदलाव होता है जो existing partner है उनके बीच में जब profit selling ratio change होता है तो कोई partner क्या करता है? sacrifice करता है मतलब अपना हिस्सा छोड़ता है और जितना हिस्सा वो छोड़ता है उतना ही दूसरा partner क्या करता है? gain करता है तो इसी क्लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले हम calculate करेंगे क्या sacrificing ratio and gaining ratio तो सबसे पहला आपका क्या हम calculate करेंगे sacrificing ratio and gaining ratio gaining ratio यह हम calculate करेंगे और इसको calculate करके हमको पता चलेगा क्यों सा partner sacrifice किया है मतलब अपना हिस्सा छोड़ा है और उतना ही हिस्सा कौन सा partner gain किया है यानि किस partner को मिला है और इसके बाद हम जो करेंगे वो valuation of goodwill इसके बाद हम क्या करेंगे? goodwill का valuation करेंगे और जो gaining partner है तो मतलब gaining partner sacrificing partner को जितना हिस्सा वो gain किया है उतना goodwill का हिस्सा sacrificing partner को देगा as a compensation देखिए यहाँ पर हम जो है वो business करने के लिए बैठे हुए हैं अब यहाँ पर घरेलू बात नहीं है के चलो मेरे plate से एक रोटी तुमने खा लिया या 2000 रुपया मैंने अपने भाई को दे दिया तो चलो चलता है इसमें कोई हिसाब किताब रखने की ज़रूत नहीं है अपने ही family member को दिये है लेकिन यहाँ पर जो partner सिर्फ हम है वो हमने business करने के लिए बठे हैं यहाँ पर और business करने में हम एक एक रुपय का यहाँ पर हिसाब करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले sacrificing और gaining ratio का पता करेंगे और पता करेंगे कि कौन partner gain कर रहा है और कौन partner sacrifice कर रहा है ठीक यह पहला step दूसरा step हम goodwill का evaluation करेंगे और goodwill का evaluation करने के बाद ये देखेंगे कि कौन सा partner gain कर रहा है और ये gaining partner as a compensation जितना हिस्सा ये gain किया है उतना goodwill का हिस्सा sacrificing partner को देगा as a compensation क्योंकि हम यहाँ पर business करने के लिए बाठे हुए हैं और business में एक एक रुपे का हिसाब होता है है ना तो सबसे पहले change in the profit setting ratio among the existing partners में आपका क्या calculate करेंगे sacrificing ratio and gaining ratio हमको calculate करना पड़ेगा पहला step है ना दूसरा step फिर हमको goodwill calculate करना पड़ेगा जानना पड़ेगा कि goodwill किस तरह के से हम evaluate करेंगे तो उसका तीन आपका method हम आपको यहाँ पर बथाएंगे average profit method, super profit method and capitalizer method तो हम goodwill calculate करना सीख जाएंगे और उसके बाद gaining partner जितना यह game किया है उतना goodwill का हिस्सा sacrificing partner को as a compensation देगा तो आपको step समझ माया अब इसके बाद हम क्या करेंगे सबसे पहले सीख लेंगे जानना होगा आपको कि हम calculate कैसे करेंगे कि sacrificing ratio या gaining ratio कैसे calculate करेंगे यह हम पहले सीखेंगे तो यह आपका पहला step है देखें इसके लिए हमने कुछ question भी यहाँ पे लिए हैं हम लोगोंने और इसको solve करके हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि किस तरीके से हम gaining or sacrificing ratio calculate करते हैं यहाँ पर जो formula है gaining और sacrificing ratio का वह हम सबसे पहले देख लेते हैं देखिए sacrificing ratio का क्या formula है old ratio old ratio में अगर हम minus कर देते हैं घटा देते हैं new ratio तो उससे आपका क्या पता चल दाएगा sacrificing ratio बहुत simple है मान लो कि A और B दो partner है और दो partner या भी फिलाल समझे लो कि दो भाई हैं A और B दो भाई है A के plate में कितने रोटिया थी मान लो 5 रोटी था ठीक है और profit sharing ratio change होने के बाद मतलब मान लो कि जब ratio change हुआ इनके बीच में इनके बीच में जब बटवारा हुआ तो नए जो आपका भाई A था इसके plate में 5 रोटी था और अब बचा 2 रोटी पहले था 5 रोटी अब इसके plate में था 2 रोटी तो इसका मतलब कि 3 रोटी किस को दे दिया इसने B को दे दिया और ये 3 रोटी क्या क्या इसने sacrifice कर दिया तो इस तरीके से हम sacrificing ratio यहाँ पर calculate करेंगे मतलब पहले मेरे plate में कितना था 5 रोटी अब मेरे plate में कितना है 2 रोटी तो हमने sacrifice कितना कर दिया 3 रोटी और A ने जितना sacrifice किया उतना ही तो B ने gain किया इसने तीन रोटी छोड़ा यानि sacrifice किया तो B ने तीन रोटी गेन किया तो इस तरीके से ये बहुत कोई hard नहीं है बहुत simple सा है जितना एक partner छोड़ेगा उतना ही दूसरा partner क्या करेगा गेन करेगा तो ये कोई formula आपका है कह सकते हो लेकिन इसको आपको हर formula को समझना होगा तो sacrificing ratio is equal to old ratio मेंसे अगर आप new ratio minus कर दोगे तो आपको sacrificing ratio पता चल दाएगा मतला partner ने कितना sacrifice किया है इसके बाद gaining ratio आप कैसे calculate करोगे तो gaining ratio is equal to इसका उल्टा कर दो new ratio minus old ratio अगर आप ये करोगे तो आपका gaining ratio का पता चल जाएगा और नहीं तो sacrificing ratio अगर प्लस में आपा है है ना अगर आप इस formula से चलते हो sacrificing ratio is equal to old ratio minus new ratio अगर प्लस में आता है तो इसका मतलब है कि ये sacrifice है और अगर minus में आता है तो इसका मतलब है कि ये gain है है ना तो आपको दूसरा formula apply करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी अगर ये formula अपनाते हो तो plus में आएगा तो sacrifice और minus में आएगा तो क्या gain सिधी सी बात है आपको मैंने formula लिख करके इसलिए दिखा दिया क्योंकि आपके objective question में examination में formula आपसे पूसता है कभी-कभी एक नंबर के सवाल में तो आपका option दिया रहेगा इस तरीके से आप सही option में tick कर सकते हो चलिए तो अब हम सवाल पर आते हैं और देखते हैं कि कौन partner कितना sacrifice कर रहे है और कौन partner कितना gain कर रहे है ठीक है चलिए सबसे पहले हम सवाल नंबर आपका पहला सवाल दिखते हैं आपके partner कौन है तो इसको आप एक format पे बना लेना ताकि calculate करना असान हो जाए सबसे पहले आप यहाँ पर लिखना partners कौन-कौन existing partner है आपके partners पहला column इसके बाद आप क्या करोगे इनके बीच में old profit sharing ratio क्या है यह आपको जानना होगा तो यहाँ पर लिखोगे old ratio एक column इसका बना लेना इसके बाद आप क्या बनाना new ratio new ratio क्या है यानि जब partnership में बदला हुआ agreement में change हुआ और पुरारें ratio से new ratio में आपने आया तो new ratio क्या है यहाँ पर आप लिखोगे इसके बाद आप sacrificing या gaining ratio इस तरह के से calculate करना यहाँ पर आपका है ठीक है तो इस तरह के से आप यहाँ पर column बना लेना ताकि आपको calculate करना आसान हो जाए अब देखिएगा A and B were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 2 is to 1 यानि A और B partner है यहाँ पर तो partner में A और B लिख लेना और इनका old profit sharing ratio कितना है 2 is to 1 का मतलब हो गया कि total जो profit है उसको 3 हिस्से में बाठा जाता था कुराने firm में जिसमें से 2 हिस्सा मतलब 3 हिस्से में से 2 हिस्सा कौन रखता था? A और 3 हिस्से में से 1 हिस्सा कौन रखता था? आपका B तो इनके बीच में profit sharing ratio क्या था? 2 is to 1 का बात सलमाया तो A का हिस्सा था 2 by 3 और B का हिस्सा था 1 by 3 इसके बाद काता है with effect from 2019 they agreed to share profits and losses equally और आपका 2000 क्या है? उनीस के बाद से इनों ने क्या किया कि इनके बीच में profit sharing ratio जो है वो change हुआ और profit sharing ratio जो change हुआ उसमें इनका जो ratio नया ratio बना वो था आपका 1 is to 1 का 1 is to 1 मतलब equally equally मतलब A का हिस्सा था 1 by 2 और B का हिस्सा था 1 by 2 यही equally हुआ यहाँ प्याब कर ले ना 1st April मालो 1st April 2019 को इनका profit sharing ratio change हुआ और equally हो गया equally मतलब 1 is to 1 के ratio में इनका हो गया तो मतलब जितना भी profit है अब कितने हिस्सों में बटेगा दो हिस्सों में बटेगा जिसमें से एक हिस्सा कौन लेगा A और एक हिस्सा B लेगा जाहिर सी बात है आधा आधा लेगा है ना तो इनके बीच में जो old profit sharing ratio था वो 2 by 3 था और B का 1 by 3 था अब जो नया ratio है यानि नए partnership firm में वो A का हिस्सा कितना है 1 by 2 और B का हिस्सा है 1 by 2 अब हमको पता करना है कि gaining ratio या sacrificing ratio क्या है तो क्या करेंगे old ratio minus new ratio अगर plus में आता है तो sacrifice और minus में आएगा तो gain clear है अब देखते हैं minus करते है old minus new ratio तो 2 by 3 में से minus कर देंगे 1 by 2 ठीक है यहाँ पर LCM लेते हैं हम 6 तो 4 minus 3 plus में आया 4 minus 3 plus में आया 1 by 6 तो इसका मतलब यह क्या कर रहा है sacrifice कर रहा है अगर 1 by 6 यह sacrifice कर रहा है तो बाने calculate कि ए आप यह बता सकते हो कि B ने कितना gain किया 1 by 6 यानि B यहां पर कितना gain कर रहा है 1 by 6 गें कर रहा है और यह ज़रूर minus में आएगा देखना, calculate करते हैं, old ratio 1 by 3 में से minus कर देंगे, new ratio 1 by 2, यहाँ पर LCM ने लो 6, है ना, तो यह हो जाएगा 2 minus 3 आएगा आपको क्या, minus 1 by 6, लेकिन आपको minus लिखना नहीं है, minus का मतलब हो गया, यह gain है, ठीक है बच्चो, तो मतलब का कहने का है, कि A ने यहाँ पर sacrifice किया, 1 by 6 और उतना ही B ने gain किया, clear है, तो यह हो गया, B आपका gaining partner हो गया, और A जो है आपका, वो sacrificing partner हो गया, कुछ और question का हम यहाँ पर practice कर लेते हैं, चलिए, format आप इसी तरहेके से रखोगे, आपको मैंने formula समझा दिया, कुछ question आपको हम practice करवा देंगे, और उसके बाद फिर हम goodwill का valuation करना सीखेंगे, step आप हमेशा अपने दिमाग में रखना, देखें, question number 2 अब हम देखेंगे, question number 2 क्या है, A, B and C were partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of 3 is to 2 is to 1, तो सबसे पहले partners का नाम लिख लो, जो existing partner है, A, B and C, तीनों partner का आपने नाम लिख लिया, अब इनके बीच में old profit sharing ratio कितना है, 3 is to 2 is to 1, 3 is to 2 is to 1 का मतलब हो गया, 3 by 6, A का हिस्सा पुराने firm में, 2 by 6, B का हिस्सा पुराने firm में, और 1 by 6, जो है C का हिस्सा पुराने firm में, जब आप 3 is to 2 is to 1, जो कि आपका old ratio है, तीनों को जोडोगे, तो 3, 2, 5 और 1, 6, यानि total जो profit होता था firm का, इसको total 6 हिस्सों में बाटा जाता था, और 6 हिस्सों में से 3 हिस्सा A रखता था, 6 हिस्से में से 2 हिस्सा B रखता था, और 6 हिस्से में से 1 हिस्सा C रखता था, अब इनके बीच में, जो ratio था, आपका profit sharing ratio, वो change होता है, Change होता है, मतलब agreement में बदला हुआ, इसका मतलब reconstitution of partnership firm हुआ, तो अब इमके profit sharing ratio change हुआ, और new ratio क्या हुआ हुआ हम देखते हैं, the partner decided to share future profit, future में जो profit बटेगा, profit and losses in the ratio of 2 to 2 to 1, ठीक है, अब जो नया partnership firm होगा, उसमें ABC का क्या होगा, 2 to 2 to 1 में आपका profit sharing ratio होगा, तो नया ratio क्या ह होगा, 2 by 5, 2 by 5 और 1 by 5, ठीक है, अब जो नया firm है, उसमें क्या होगा, अब सुनना ध्यान से, total profit 5 हिस्सों में बटेगा, जिसमें से 2 हिस्सा A रखेगा, 5 हिस्से में से 2 हिस्सा B रखेगा, और 1 हिस्सा कौन रखेगा, C रखेगा, तो अब हमको पता करना होगा, कि sacrificing और gaining ratio क क्या है, मतलब कौन से partner ने sacrifice किया, और कौन से partner ने gain किया, इसके लिए formula old minus new ratio, तो old ratio यहाँ पर एका कितना है, 3 by 6 में से minus कर देंगा, हम 2 by 5, तो यहाँ पर आप LCM ले लो, आजगा आप पर 30, 15 minus 12, यह हुआ, तो यहाँ पर हुआ, प्लस में आया, 3 by 30, अगर प्लस में आया, तो मतलब इसने sacrifice किया, clear है, अब दूसरा देखते है, old ratio बताइए, बी का कितना है, 2 by 6, इसमें से minus कर देंगे, new ratio, 2 by 5, LCM ले लो, यह हो जाएगा, आपका 30, 10 minus 12, क्या हो जाएगा, 10 minus 12, तो यहाँ पर minus में आ रहा है, 2 by 30, इसका मतलब है कि, B ने क्या किया है, gain किया है, A ने sacrifice किया, B ने 2 by 30, gain किया, अब C का देखते हैं, C का old ratio है, 1 by 6, इसमें से minus कर देंगे, new ratio, 1 by 5, तो देखते हैं, क्या होता है, जाहिर सी बात है, हमको पता है क्या होगा, अगर यह 2 gain कर रहा है, और यह 3 sacrifice करना है, तो इसका मतलब 1 by 30, यह क्या करेगा, देखते हैं, ठीक है, देखते हैं हम calculate करके, 5 minus 6, ठीक है, 5 minus 6 हो गया यहां पर, तो यह हो गया आपका 1 by 30, यह इसने sacrifice किया, कुछ mistake हुआ है, देखते हैं, 10, 12, 2, इसने भी क्या किया है, minus में आ रहा है न, minus में आ रहा है, तो यह क्या होगा, 1 by 30, इसने क्या किया है, इसने भी gain किया है, ठीक है, 1 by 6 minus 1 by 5, तो यह minus में आ जगा actually में आपका 5 और 6, ठीक है, तो 1 by 30 जो इसने gain किया है, अब आप देखना, यहां पर A ने sacrifice किया 3 by 30, तो उतना ही B और C ने gain किया अगर 2 by 30 और 1 by 30 को आप जोड़ दोगे तो कितना आएगा 3 by 30 इसका मतलब क्या है कि A ने जितना sacrifice किया उतना ही जो है B ने क्या किया और C ने gain किया clear है बात यहाँ पर थोड़ से calculation पर हमेशा ध्यान देना इसने 3 by 30 gain किया तो इसने 2 by 30 और 1 by 30 क्या किया gain किया तो इसने sacrifice किया और इन दोनों ने gain किया clear है बात ठीक है इसके बाद हम चलते हैं आपके next question पर चलिए अगला question हम देखते हैं X and Y दो partner हैं सबसे परिणाम देखते हैं X and Y were partners in a firm sharing profits in the ratio of 5 to 3 clear बात है 5 by 8 जो है वो X का हिस्सा है पुराने फर्म में और 3 by 8 जो है वो Y का हिस्सा है पुराने firm में मतलब समझना कि total profit को कितने हिस्सों में बढ़ता जाता था आठ हिस्सों में जिसमें से 5 हिस्सा रखता था X और 3 हिस्सा रखता था Y पुराने firm में अब इनके बीच में profit sharing ratio change हुआ कब 1 April 2016 को they agreed to share profits equally अब वो यह decide कियें कौन X और Y ने कि हमारा जो new firm में जो profit sharing ratio होगा वो equally होगा मतलब 1 to 1 के ratio में होगा और यह होगा आपका 1 by 2 और 1 by 2 मतलब total profit को 2 हिस्सों में बढ़ता जाएगा जिसमें से 1 हिस्सा कौन रखेगा X और 1 हिस्सा कौन रखेगा Y इसके बाद देखते हैं old ratio minus new ratio 5 by 8 minus 1 by 2 इसमें से हम LCM कितना ले लेंगे 8 लेंगे तो यह हो जाएगा 5 minus 4 मतलब 1 by 8 प्लस माया तो sacrifice किया किसने X ने यहाँ पे sacrifice किया 1 by 8 अब बता सकतो हूँ बिना calculate किये कि Y ने कितना gain किया जितना इसने छोड़ा उतना ही यह gain करेगा मतलब यहाँ पर 1 by 8 जो है वो gain करेगा कौन? Y कैसे? calculate करके भी देख लेते हैं 3 by 8 जो इसका old profit sink ratio है इसमें से minus कर देंगे 1 by 2 LCM ले लेंगे 8 3 minus 4 तो minus माया 1 by 8 मतलब इसने 1 by 8 gain किया कहने का है यह इसने जितना sacrifice किया उतना ही आपका दूसरे partner ने यहाँ पे gain किया तो आपको यहाँ पर समझ में आया कि किस तरीके से हम calculate करते हैं आपका sacrificing ratio और किस तरीके से gaining ratio आप calculate करते हैं? कुछ और example हम देख लेते हैं अलग से समझने के लिए बात को देखें यहाँ पर हटाते हैं और कुछ और example हम देखते हैं चलिए कुछ books बगरा से हम और question यहाँ पर ले लेते हैं देखें यहाँ पर लिखता है A and B were in partnership firm sharing profit equally यहाँ पर दो partner है आपके कौन-कौन है? A और B दो partner है जिनके बीच में old profit sharing ratio लिखता है कितना? 1 is to 1 मतलब 1 by 2 इसका है और 1 by 2 इसका है ठेक है? new profit sharing लिखता है with effect from 1st April 2016 they agreed to share profits in the ratio of 4 is to 3 जो नए firm में उनका profit sharing ratio होगा वो 4 is to 3 का होगा मतलब 4 by 7 जो है वो A का हिस्सा होगा नए firm में और 3 by 7 जो है वो किसका हिस्सा होगा? B का हिस्सा होगा नए firm में calculate कर लिजे, अब तो बहुत आसान है old ratio minus 4 by 7 new ratio तो कितना इसने sacrifice किया वो देखते हैं? 14 डेलो आप यहाँ पे LCM 7 minus 8 इसका मतलब minus में आ रहा है 1 by 14 तो मतलब हुआ कि यहाँ पर A ने gain किया और जितना यह gain करेगा उतना ही आपका दूसरा partner sacrifice करेगा देखना, 1 by 2 में से minus कर देंगे आपका 3 by 7 तो 14 LCM डेलो, 7 और minus कर देंगे 6 ठीक है? तो यह किस में आ रहा है आपका? प्लस में आ रहा है, मतलब इसने sacrifice कर रहा है 1 by 14 ठीक है? जितना इसने gain किया उतना ही B ने sacrifice किया clear है? और example हम कुछ कुछ देख लेते हैं, जितना question है आप solve कर लो जहां से नहीं समझ माता है, आप हम से पूछना भी हम आपको answer करेंगे चलिए, कुछ और सवाल, एक-दो सवाल हम देख लेते हैं यहां कहता है A, B, C, तीन partner है, कौन है? partners में सबसे पहले एक दो A, B, C, तीन partner है और इनके बीच में जो old profit sharing ratio था, वो था 4 is to 3 is to 1, 4 is to 3 is to 1, मतलब 4 by 8 इसका हिस्षा था, 3 by 8 इसका हिस्षा था, और 1 by 8, जो है वो C का हिस्षा था, किसमें तो आपके पुराने firm में, और इनके बीच में profit sharing ratio change हो गया, और इनके बीच में profit sharing ratio, जो नया profit sharing ratio बना, वो था आपका 5 is to 4 is to 3 का ratio, जो है वो बना, तो आपको calculate करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है, कि gaining and sacrificing ratio, नया ratio यह है, तो 5 by 12, A का हिस्षा, 4 by 12, B का हिस्षा, और 3 by 12 जो है, वो किसका हिस्षा है, आपका C का हिस्षा, अब आप calculate easily कर सकते हो, gaining ratio and sacrificing ratio, देखिए, कैसे calculate करेंगे, old ratio, जादा से जादा आपको question जो है वो practice कर लो, ताकि फिर बाद में कोई confusion ना रह जाए, ठीक है, यह हो जाएगा, तो LCM कितना लेंगे, 24, LCM कितना लेंगे, 24, तो 12 minus, 10, यह कितना हो जाएगा, प्लस में आ रहा है, इसका मतलब sacrifice हो रहा है, 2 by 24, आपका A ने sacrifice किया 2 by 24, आप देखते हैं, B का, 3 by 8, इसमें से minus क्या कर देंगे, 4 by 12, LCM ले लो, 24, 9 minus 8, यह होगा ना, 8, ठीक है, तो यह कितना आपका प्लस में आ रहा है, 1 by 24, इसने भी आपका क्या किया, sacrifice किया 1 by 24, अब आप बिना देखे, यह बता सकते हो कि किसने गें किया, और कितना गें किया, तो यहाँ पर C ने गें किया होगा कितना, बिना देखे, बता दू आप, 2 by 24 इसने sacrifice किया, 1 by 24 इसने sacrifice किया, तो 3 by 24 जो है, वो C ने गें किया होगा, calculate कर लेते हैं, 1 by 8 में से minus कर देंगे, 3 by 12, L C हम ले लेंगे, 24, 3 minus 6, ठीक है, तो कितना आ गया, 3 by 24 माइनस में आएगा, इसका मतलब इसने gain किया, clear है बचो, तो यहाँ पर हमें क्या सीफने को मिला, सबसे पहला step आपने क्या किया, gaining ratio और sacrificing ratio calculate किया, और इसमें आपने क्या सीखा, इसमें आपने सीखा कि जो partner जितना sacrifice करता है, उतना ही जो है आपका दूसरा partner gain करता है, मतलब जितना हिस्सा छोड़ेगा, उतना हिस्सा दूसरे को मिलेगा, यह आपका पहला, दूसरा gaining ratio और sacrificing ratio हमने calculate करना सीख लिया, अब इसके बाद का जो step है वो हम सिखेंगे, valuation of goodwill, goodwill का valuation जब हम करना सीख जाएंगे, super profit method, average profit method and capitalism method से, तो goodwill का valuation करना सीख गए, अब हम क्या करेंगे, कि जो partner gain कर रहा है, यहाँ पर अगर हम बात करें, यह partner जो आपका gain कौन सा कर रहा है, C gain कर रहा है, कितना 3.24, तो यह इतना हिस्सा, goodwill का किसको देगा, compensation के तौर पे, A को और B को यहाँ पे, compensation के तौर पे, वो goodwill का उतना हिस्सा देगा, क्योंकि A, B, C, जो existing partner है, यह यहाँ पर business करने बाठे हैं, व्यापार करने बाठे हैं, और यहाँ पर सब कुछ जो है, वो हिसाब किताब से चलेगा, ऐसा नहीं है कि इसने gain कर दिया, तो भाईया रहने दिजी, आपको हम देगे नहीं, या आप manage कर लिजी, ऐसा नहीं है, व्यापार चल रहा है, जितना हिस्सा इसने gain किया है, उतना आपका goodwill का हिस्सा, किसको देना होगा, तो sacrificing partner को देना होगा, as a compensation, प्लियार है, तो अगला जो हम आपको topic बताएंगे, वो valuation of goodwill बताएंगे, तो सबसे पहले आप goodwill को evaluate करना सीख जाओगे, उसका किस तरीके से हम calculate करते हैं, वो सीख जाओगे, तब हम जानेंगे कि gaining partner, किस तरीके से sacrificing partner को compensation देगा, ठीक है बच्चों, तो आज के लिए इतना रहने देते हैं, Thank you very much. किस तरीके से जाओगे,